ये है चमन, जिसका सरनेम नहीं है, पर ये लौंडा कंटेंट क्रिएट करना चाहता है कुछ इनकी तरह। ये लौंडा यूनिवर्सिटी से भी पढ़ रहा है इसके लिए, और इसका आईक्यू बिल्कुल मैच करता है इन दोनों से। प्योर क्रिएटिव बंदा है ये। पर एक दिक्कत है, इस चमन को research करना नहीं आता, जिससे ये कंटेंट बना के पैसे कमा सकता था, प्रोजेक्ट बना के इसको पटा सकता था और इन दोनों ही कामों से अपनी क्रिएटिविटी को बढ़ा सकता था और फिर दोबारा इसका यूज करता। तो जैसा हमने पिछली वीडियो में कहा था,
आज फिल्में, नेटफ्लिक्स पे सीरीज, यूट्यूब पे videos, रील्स, कॉलेज के पेपर्स, ब्रॉडकास्टर्स के एनालिसिस, ये वीडियो और प्रोफेसर की चोरी, सभी में research लगती है।
लेकिन आज ChatGPT का हम 99.9% आईक्यू इस्तेमाल करने वाले हैं और आइडिया से लेकर पब्लिशिंग तक पूरी research हम करने वाले हैं। हाँ, सुनने में ये ऐसा ही लग रहा होगा जैसे ब्रेथलेस ब्रेथ के साथ।
तू ही जो मिला तो मुझे ऐसा लगता था जैसे मेरी सारी दुनिया में गीतों की रुत और रंगों की बरखा है, खुशबू की आंधी है, महकी हुई सी अब सारी फिजाएं है, महकी हुई सी अब सारी हवाएं हैं।
ChatGPT एक ऐसा खच्चर है जो कोई भी सामान उठा सकता है, बस शर्त है कि आपको वो सामान उसकी पीठ पे चढ़ाना आना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, AI और ChatGPT से आपको कुछ भी research करवाना हो तो उसके पहले आपको उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट पता होनी चाहिए। अगर आपको AI और ChatGPT को यूज करने के सीक्रेट्स पता है तो आप ना केवल उससे पैसे कमा सकते हैं बल्कि अपनी प्रोडक्टिविटी को और काम की स्पीड को 10x कर सकते हैं। लाखों लोग ऑलरेडी AI और ChatGPT को यूज करते हुए जॉब पा रहे हैं, बिजनेस बूस्ट कर रहे हैं और अपने करियर में आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन फिर सवाल आता है कि इसको सीखे कहां से और कैसे। इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा इंडिया का अपना स्टार्टअप जो आपको इसका मास्टर बना सकता है, वो भी फ्री। ग्रोथ स्कूल की एक 3 आवर्स पेड workshop वैभव सिसिंती कंडक्ट करा रहे हैं। वैसे तो ये एक पेड वर्कशॉप है, लेकिन आप हमारे एकदम लॉयल, तो पहले 1000 व्यूअर्स के लिए ये वर्कशॉप बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री। मैंने खुद ये वीडियो बनाते समय इस वर्कशॉप को अटेंड किया है और मैंने प्रॉम्प्टिंग और AI की कुछ ऐसी टेक्निक सीखी है जो सिर्फ 1% लोगों को पता है। उसके लिए मेरी रेटिंग इस वर्कशॉप को 5 स्टार्स की है। आज आप और मैं ज्यादातर मैनुअल ही काम कर रहे हैं, पर अब हम AI और ChatGPT का यूज करते हुए इम्पॉसिबल लगने वाले टास्क को चुटकियों में कर सकते हैं। तो चाहे आप कोई भी वर्किंग प्रोफेशनल हो, फाउंडर हो, फ्रीलांसर हो या क्रिएटर हो, तो ये वर्कशॉप आपको काफी हेल्प करेगा। इस वर्कशॉप में सुनी बात मुझे अभी याद है कि फ्यूचर में आपको AI रिप्लेस नहीं करेगा, आपको ऐसा बंदा रिप्लेस करेगा जिसे AI को यूज करना आता हो, और ये काफी सेंस बनाता है। मैं हमारे सारे व्यूअर्स को रिकमेंड करूंगा कि यार इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाओ कि इस वर्कशॉप का हिस्सा बनो, जल्द से जल्द रजिस्टर करें और फ्री ऑफर का फायदा लें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दी है। खैर, चमन को केस स्टडी वीडियो बहुत पसंद है तो उसने सोचा कि research करता हूँ। अगर मैं चमन की जगह होता और AI से research करने की बात आती तो पहले मैं ChatGPT की तरफ जाता, और जैसा मैंने बताया ChatGPT तो ऐसा खच्चर है। तो ChatGPT के अंदर आप दो तरीके से एक्यूरेट और कम मेहनत में अच्छे रिजल्ट्स पा सकते हैं। पहला, या तो आपको फॉर्मेट पता हो कि कैसे प्रॉम्प्ट डाला जाता है, और दूसरा तरीका जो आजकल बहुत लोग कर रहे हैं वो है पर्सोनास। आपने संदीप अंकल का ये वाला वीडियो देखा था क्या?
अब क्योंकि आपको कोर्स की ईमेल राइटिंग और मार्केटिंग कैंपेन्स बनाने हैं, आप डायरेक्टली ChatGPT से आंसर नहीं पूछोगे। पहले आप एक रोल डिफाइन करो कि Act as a senior digital marketer.
तो ये जो रोल डिफाइनिंग प्रोसेस है, यही पर्सोनास का काम है। आसान भाषा में पर्सोनास को समझे, कैंपिंग बनाना है तो मुझे सोशल मीडिया मार्केटर की जरूरत है, तो उससे अच्छा कोई काम नहीं कर सकता। तो अगर हम पहले ही पर्सोना बना के रखें और ChatGPT को बता दें कि इसके दिमाग की तरह सोचो, ताकि वो हमें उस कस्टमाइज फॉर्म में आंसर्स दे सके, तो वो फीचर अब ChatGPT में आ चुका है। आप अपनी प्रोफाइल सेक्शन पे जाएंगे, कस्टम इंस्ट्रक्शंस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर दो कॉलम्स देख सकते हैं जो आपको बता भी रहा है कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। वैसे आपको पता है ये एक बिजनेस भी बन चुका है जेन जी का, जिसके बारे में हम अगली वीडियो में बात करेंगे। अब चाहे डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, सोशल मीडिया मार्केटर हो, प्रोफेसर हो, चंदू की, सभी के पर्सोनास आप लगा सकते हैं। लेकिन पर्सोनास को बनाते कैसे हैं उसका शॉर्ट फॉर्म सुन लो। या तो हम मैनुअली बना सकते हैं पर्सोनास कि ये कौन है, क्या काम करता है, इसके लाइक्स क्या हैं, डिसलाइक्स क्या हैं, बैकग्राउंड क्या है, वो ChatGPT को बता दें। या तो हम ChatGPT से ही बनवा लेते हैं अपना पर्सोना, जैसा कि हमने किया। तो जो भी आप पर्सोना बनाना चाहते हैं आप उसके लिए इस प्रॉम्प्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आपकी स्क्रीन के ऊपर है। यहाँ पर मैंने प्रोफेसर को चुना है, आप अपने हिसाब से अपना रोल डिफाइन कर सकते हैं और ChatGPT को बता सकते हैं। अब इस बेसिस पे इसने पूरा मुझे बैकग्राउंड, उसके टीचिंग स्टाइल्स क्या होते हैं, उसके कोट्स क्या है, हॉबीज क्या है, इंटरेस्ट क्या है, वो सब कुछ इसने बता दिया। अब बस इसको कॉपी करो और कस्टम इंस्ट्रक्शंस पे जाके पहले कॉलम, पहले ब्लॉक के ऊपर पेस्ट कर दो, और जो दूसरा ब्लॉक है उसमें आपके टीचिंग स्टाइल, कोट्स और समरी वो आपके नीचे वाले ब्लॉक में आ जाएंगी। अब लो ChatGPT अब ChatGPT नहीं रहा, वो अब प्रोफेसर बन चुका है। बस चोरी मत करवाना। एक बात आपको याद रखने की जरूरत है कि आप अगर मैनुअली पर्सोनास बनाते हैं तो वो वेल एक्यूरेट भी होते हैं, जो आपको रिजल्ट्स भी देंगे। उसके लिए मैं आपको एक चैनल रिकमेंड करूंगा, या यूं कहें एक वीडियो रिकमेंड करूंगा, जो मैंने लिंक उसका डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। वो अपने पर्सोनास बेचते हैं, लेकिन मैं नहीं चाहूंगा कि आप खरीदें इनको, आप खुद सीखें तो अच्छा है भाई। लेकिन दूसरा जो तरीका आता है वो कि सही फॉर्मेट में अगर हम प्रॉम्प्ट बना दें तो किसी चीज की जरूरत ही नहीं है। तो उस मैनुअल तरीके में आप ChatGPT को उसका रोल बताते हैं पहले और फिर टास्क। तो अगर हम किसी कंटेंट पे रिसर्च कर रहे हैं तो फॉर एग्जाम्पल मैं प्रॉम्प्ट डालूंगा act as an experience content researcher who specialized in finding data oriented and factual information. अब यहाँ पर मैं टास्क असाइन करूंगा, your task is to create research paper, you need to find how gaming career will work in next five years. ये हमने इसका एक टास्क बता दिया। तो आपको इन दोनों ही तरीकों से रिजल्ट्स मिल सकते हैं। लेकिन एक चीज अभी बची है, मैं आपको रिकमेंड करूंगा बस कि आप ChatGPT प्लस का इस्तेमाल करके देखें। वैसे आगे वीडियो में फ्री तरीका भी बताऊंगा, लेकिन ChatGPT प्लस का हम इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि हमारा कम टाइम लगे और हमें बेहतर रिजल्ट्स मिल सके। तो ChatGPT प्लस में जीपीटी फोर के नीचे आपको प्लगइन्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर नहीं मिल रहा है तो फिर से प्रोफाइल पे जाइए, सेटिंग्स पे जाइए और प्लगइन्स और डेटा एनालिसिस को हरी बत्ती दिखा दीजिए। अब वापस आइए, प्लगइन स्टोर पे जाइए और कंसेंसस प्लगइन को इंस्टॉल कीजिए। अब जो भी आपका टॉपिक आप रिसर्च करना चाहते हैं बस वो पूछ लीजिए। एग्जाम्पल के लिए जो मैंने पहले टॉपिक लिया था, how gaming career will look like in next five years for young Indians, तो लीजिए इसके ऊपर इसने मुझे सारे डिटेल्स दे दिए जिसकी मुझे जरूरत थी, क्योंकि कंसेंसस एआई जो है वो डीप रिसर्च पे काम करता है। वो रिसर्च प्लगइन भी है और थर्ड पार्टी भी आप इसका यूज कर सकते हैं। आप इनकी थर्ड पार्टी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, वहां पर भी सर्च कर सकते हैं। वहां आपको ये समरी भी बता देगा, ये आर्टिकल सही हो सकता है कि नहीं ये बता देगा, और बहुत से पैरामीटर्स पे ये रिसर्च करता है, तो जिससे आपका जो डेटा वाला काम है वो थोड़ा कम हो जाता है। हाँ एआई है लेकिन आप भी इंसान हैं, तो एक बार क्रॉस वेरिफिकेशन जरूर कीजिएगा। तो ये तो था पहला तरीका जो हमने अपनी इस वाली वीडियो में इस्तेमाल किया था। अब आते हैं दूसरे तरीके पे। तो गूगल स्कॉलर पे जाओ, गूगल स्कॉलर पे जाके कौन सा सवाल पूछना है, कैसा सवाल पूछना है, कौन सी कौन सी क्वेरी पूछनी है, तो उसकी डिटेल्स मैं पहले ही पार्ट वन में दे चुका हूं। क्या नहीं पता? नए आए हो तो समझो, दबा दो मैं इसी क्वेश्चन को गूगल स्कॉलर पर डालता हूं और ये मुझे अलग-अलग डिटेल्स अलग-अलग फॉर्म में दे देगा, पीडीएफ में, लिंक में, पिक्चर्स में, जिसका इस्तेमाल मैं आगे वाले स्टेप में कर सकता हूं।
बटन बटन।
और आगे वाला स्टेप क्या है? वो है chat P D F dot com की तरफ। आपने जो पीडीएफ डाउनलोड की है गूगल स्कॉलर से, उसे आप यहाँ पर अपलोड कीजिए। अपलोड करने के बाद अब ये उस पीडीएफ का एक पर्सनल असिस्टेंट बन चुका है, यानी आप जो भी सवाल पूछेंगे उस पीडीएफ से रिलेटेड, वो एज एन पर्सनल इंटरेक्शन के रूप में आपको उस सवाल के जवाब मिल जाएंगे और समरी भी दे देगा कि कौन से मेन टॉपिक्स हैं इस पूरी पीडीएफ के अंदर, जिससे आपका रिसर्च का काम और आसान हो जाएगा। और एक मजे की बात बताऊं, अगर आपके पास बहुत सारी पीडीएफ हो गई हैं, आठ दस पंद्रह पीडीएफ का रिसर्च कर रहे हैं आप, तो उन सब की समरी, उन सब के सवालों को इकट्ठा करके इस टूल की मदद से एक अपनी ही पीडीएफ बना सकते हैं और फिर उसको अपलोड करके और सवाल ढूंढ सकते हैं। और इस चीज का इस्तेमाल हमने इस वीडियो में किया था, पता चला था। अब आते हैं तीसरे तरीके की तरफ, लेकिन उसमें टाइम कंजम्पशन थोड़ा सा ज्यादा है, लेकिन हम तो ढीठ हैं, हम इसका फ्री वर्जन भी देखेंगे और इसका फास्ट वर्जन भी देखेंगे। <laughs> तो पहले फ्री वर्जन है आउटलाइन मेथड। वैसे इसका एक पार्ट हमने अपने पार्ट वन में पहले ही कवर कर चुके हैं। आउटलाइन मेथड काम करता है आपकी इमेजिनेशन और आपकी ऑब्जर्वेशन की तरफ। आप इमेजिनेट करते हैं कि ऐसे कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं, उसका आउटलाइन तैयार करते हैं और ऑब्जर्वेशन जो आसपास में आपके चल रहा है उसको भी इंक्लूड करा जाता है और एक आउटलाइन तैयार किया जाता है। ए, फॉर एग्जाम्पल, अभी और न्यू का ये वीडियो जो कि टमाटो प्राइसेस के ऊपर था, वहां पर इनकी मेन आउटलाइन जो थी वीडियो में,
भारत में महंगाई इतनी ज्यादा क्यों है, फ्लक्चुएशन इतना ज्यादा क्यों?
जिसके अंदर ये तीन थे।
महंगाई बढ़ने के तीन मेन रीजंस हमने इस वीडियो में आइडेंटिफाई किए हैं, जो ये ट्रायंगल समझने के बाद आप समझ जाएंगे।
और इन तीन के अंदर और क्वेश्चंस पूछ के इन्होंने और आउटलाइंस तैयार की। जैसे हम पैराग्राफ लिखते थे ना स्कूल में, ऐसा है सब पॉइंट, फिर उसके बाद तीन और पॉइंट इसके नीचे आएंगे, फिर एक सब पॉइंट, फिर एक तीन पॉइंट, वैसा ही है। और ये बड़ा इफेक्टिव मैनर है। लेकिन AI से इसे कैसे कर सकते हैं हम? ChatGPT से आउटलाइन मांग लो और हमेशा ChatGPT आपकी सोच से ज्यादा ही आउटलाइन दे देता है। फिर उस आउटलाइन के अंदर आप उससे सवाल पूछ सकते हैं, जिससे और आउटलाइन मिलेंगी और सवाल बनेंगे और अपनी रिसर्च में आपको मदद मिलेगी। अब आते हैं थोड़े फास्ट तरीके की तरफ। जैसे कि हमें पता है कि मीडिया बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और जो भी ट्रेंडिंग टॉपिक्स होते हैं या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं वो ऑलरेडी कवर कर देते हैं अपनी videos में और ऑडियोज में भी, वेबसाइट्स पे भी डालते हैं। लेकिन इन दोनों का जो क्या कहते हैं यार इंगेजमेंट है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है यूथ के अंदर। पहले तो ये टूल यूज किया जाता था जो कोर्सेज यूट्यूब पे चल रहे हैं या क्लासेस यूट्यूब पे चल रही हैं उनसे नोट्स निकालने के लिए, लेकिन अब लोग इसका इस्तेमाल रिसर्चिंग में कर रहे हैं। मीडिया कंपनीज जैसे ब्रूट, टेड टॉक्स हो गया, टेड एड हो गया, वॉक्स मीडिया, अब लोगों ने क्या किया, इन टूल्स का इस्तेमाल करके यहाँ से न्यूज, ट्रेंड्स और जो भी लोग कह रहे हैं उन सभी को इस टूल की मदद से नोट्स में कन्वर्ट कर दिया और उस नोट्स को फिर ChatGPT में ले जाकर आप उसमें से आउटलाइंस क्रिएट करते हैं और एक रिसर्च टॉपिक बना देते हैं। तो ये भी एक वेल नोन तरीका बन चुका है आज रिसर्च करने का। और इस टूल का नाम है annotate.tv, जो आपकी videos को नोट्स में कन्वर्ट कर देता है। लेकिन आपको पता है कि नहीं, लेफ्ट वाली वीडियो में हमने पार्ट वन ऑलरेडी डाल दिया है और राइट वाली वीडियो में YouTube channel ideas faceless unique देख लेना। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी बिजी।